रामराम किशान भायो आज बात करेंगे खीरा ककड़ी का तोड़ केसे लगाना और केसे क्या पैकिंग वेकिंग होती है? सारे इसके बारे मिन्याज बात करने वाले हैं. जब तक YouTube चैनल पे जो किशान भायी है हमार YouTube चैनल सस्क्राइब कर ले हूँ. क्योंकि आने वाली हमेशा वीडियो आपको मिलती रहे राम-राम यहां start करते हैं जैसा किशान भायों पेले अपने खेत में फिना है अपने वह देखना है अपने खेत में कितना माल सेट है और कितना गाड़ी भर सकती है उसकी मंडी की लाइन क्या है क्या नियुक्त के बारे म मजदूरों को करें मजदूरों को बाद उनसे सावधाने से तुडवाएं एक नंबर साइज तुडवाएं उनसे जैसे कि अपने जो साइज तुडवानी वही साइज तूटनी चीए छोटा बड़ानी तूटना चीए अगर वह छोटा छोटा तोड़ देंगे तो साइज तुड़ाई करवा रहा हूं भी यह वाली क्योंकि अभी रेड़ भी दस रुपए किलो है तो में मोटे ही बेच हुआ पतली नहीं बेच हुआ तुड़ाई चल रहे हैं अभी जैसे कि हमने यह उफर वाला डेड़ बीगे का लाट तोड़ दिया है और अभी तूट रहा है वहाँ पे देखें खिरा ककडी का धेर कितना बड़ा हुआ है कितना माल अपने कितने सेट हुआ है चलते हैं जैसा किसान भाईयों मैं अभी धेर के पास आया हूँ लगभग यह 25 कोंटल से उफर टूट गया हमारा डेड़ विगे से जगा कम में और अभी टूट रहा है लगभग अभी हमारे खेत में 40-42 कोंटल का तोड़ा फर्स्ट तोड़ा 46 दिन में सेट हुआ है इसकी साइज खत्रना हो रही है एक नंबर और इसकी जो लेंध है हम देखेंगे इसे मेरी एक बेद यह पूरा इतना लंबा है साई अच्छी है यह शांदा है लगभग किसान भाईयों 45 कोंटल से भार ही माल है इसमें कमनी है क्योंकि परको 25 आगलन तो यही लग रहा 25 का वही होगा बड़ा ड्हेरे 25 से आधा कमनी है और अभी इतना तोरना रहा है अब इसकी पेकिंग के से करना है क्या करना कहा की लोडिंग है कोंसी घाड़ीम भेजना है इसकी पोलितिन की साइच क्या है कौन सी लेनी अपने को और इसकी सारी हम डिटेल में बात करने वाले खतर नाट लगबग 25 कोंटल से उफर हो चुका है और अब भी तो इस शिर्फ यहां पर आये हैं मतलब इदर इदर की लाइन टूटे अभी लगबग इतना ज्यादा और बचा हुआ है यहां पर तोड़ रहे इस सेंटर पर इतना और बचा है तो अभी लगबग 45 कोंटल से उ जगाउ से इसको करा था जो आज इसका में एक रिजर्ट देखने को मिल रहा है तो इसकी पेकिंग भी देखेंगे हम कैसे करते नो जेसा कि जान बहीं हमारा घेतमे से तोड़ा होने के बाद अभी आदा खित हमारा रहे चुका है तो अभी इसके बाद हम सुने करवारा हैं पेकिंग कैसी होती देखते हैं कि यहां पर 16-16 किलो की पेकिंग हो रही है 20-26 की पोले थी नहीं है और एपल कंपानी की बननी है मजबूर कि इतने किलो का हो रहा है घरता मंडी में यहां से तूल के आता है 16 दोस्तों की हलका माल भार फ्रेश खिरा जम रहा है हमारे पाउजों में इसी पेकिंग करना है साब सुतर अच्छी ताकि मार्केट में रेट निल सकते हैं इसी वीडियो इसी जानकर एक लिए हमारे यूटूब के लों सब्सक्राइब करते रहें देली वीडियो के लिए नाम नाम